देश के दक्षिनी राज्यों टामिलनाडों में एक हेलिकॉप्टर दुर्खटना में भारत के शीर्ष सेन्य कमांडर की मौध हो गई है। बुदवार सभे कुनुर शेहर के पास पहारियों में MI-17 V5 हेलिकॉप्टर के गिरने से चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिन रावत उनकी पतनी और ग्यारा अन्य की मौध हो गई। घायल एक व्यक्ति का अस्पताल में इलाद चल रहा है। तेसद वर्षिय जनरल रावत को जनवरी 2019 में भारत का पहला चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ न्यूक्त किया गया था। ये सेना, नौ सेना और बायू सेना को एक साथ लाया। और जनरल रावत भारतिय प्रशाशित कश्मीर सहीत कई ओपरेशनों के प्रभारी थे। भारतिय वायू सेना ने कहा कि उसने कोहरे के मौसम में हुई दुरघटना की जांच के आदेश दिये हैं। रन नीतिक मामलों पर उनकी अंतरदृष्टी और दृष्टी कोन अपवाद थे। उनके निधन से मुझे गहरा दुख हुआ है। मोदी ने ट्वीट किया।